ल कि हम दिंपन ओर एनिमन्स की भोव्व और डवलेप्मेंट बारे में पढ़ेंगे कि ओंकि ऐसे यह सब को पताई कि जितने भी सजी वस्टों फोती में लिविंग ओर्ग निजम होते हैं वह बड़े होते हैं और अपने जैसे दूसरे उनके बच्चे पैदा करते हैं और इस प्रोसेस को हम रिप्रोडक्शन बोलते हैं कि जितने भी लिविंग और्गनिजम हैं वो अपने जैसे ही दूसरे और्गनिजम को पैदा करें उस प्रोसेस को रिप्रोडक्शन बोलते हैं तो जितने भी जरूर है तो इस तरह से अगर अपनी प्रजाती को continue रखने के लिए इस existence में बनाई रखने के लिए उन्हें अपने जैसे ही अपने बच्चे पैदा करने पड़ते हैं तो reproduction लाइफ का एक basic process है basic life process है जिसमें की एक living organism अपने जैसे ही नए अपने ही body material से नए individual बनाता है तो यह जो अपस्प्रिंग है या जो नए जो बच्चे होते हैं वो अपने parents से basic गुणों में मिलते जुलते होते हैं तो reproduction किस किस चीज में हाल करता है एक तो life की continuity बनी रहती है कि एक ही तरह है कि जो organism है वो इस दुन संख्या बढ़ती रहती है और दूसरा जो एक certain time period के बाद एक सबसे जादा favorable variation होते हैं तो बच्चों इस तरह से reproduction जो है किसी भी प्रजाती की existence के लिए उसके होने के लिए बहुत जरूरी है क्योंकि अगर reproduction नहीं होगा तो सारी प्रजातियां क्या होंगी कुछ समय में extinct हो लेंगे तो इस तरह से अब हम पढ़ते हैं कि जानवरों में कितनी तरह का reproduction होता है तो बच्चों living organism जो भी अपने जैसे बच्चों को पैदा करते हैं जन्म देते हैं उनको हम उनके तरीकों को दो ग्रूप में बाढ़ सकते हैं दो मैथरन में बाढ़ सकते हैं एक तो होता रिप्रोड्यूस करता है अपने जैसे organism बनाता है बिना किसी दूसरे की help के एक single parent होता है इसमें तो इसको हम एसेक्स्वल रिप्रोडेक्शन बोलते हैं जैसे की और जो एसेक्स्वल रिप्रोडेक्शन के जो offsprings होते हैं मतलब उनके जो newly born organism होते हैं उसको हम clones बोलते हैं अब हम पढ़ते हैं reproduction by binary fission binary fission में क्या होता है बच्चो जो unicellular organism होते हैं जो एक cell से पने होते हैं जैसे की amoeba, bacteria, paramecium ये सब क्या होते हैं उनका जो parent cell का nucleus होता है वो दो पार्ट में divide होता है और उसको जो daughter nucleus को बोलते हैं हर एक पार्ट को तो ये जो daughter nucleus है ये फिर parent की body को split कर देता है बाट देता है दो हिस्तों में फिर ये जो half होते हैं फिर ये दूसरे daughter organism में बन जाते हैं तो इस तरह से एक organism ये नया बन जाता है इसके बाद reproduction by budding तो बच्चो बड़िंग में क्या होता है एक नया organism जो होता है वो parent के से growth हो जाती है उसकी जैसे की hydra में होता है कि बहुत सारे बल जो होते हैं वो इसके body के निचले हिस्से से जैसे की यहाँ पर ये produce हो रहे हैं तो निकलने लगते हैं और बाद में ये जब बड़ा हो जाता है तो ये अपनी parent body से अलग हो जाता है और एक छोटे hydra को में convert हो जाता है उसके मतलब develop कर देता है इसके अपनाने के लिए जैसे कि frog है,phish है humans है ये सब sexual reproduction की विदी से reproduce करते हैं अब इसमें दो तरह का होता है unisexual और bisexual animal तो जाधा तर जो जानवर होते हैं वो male अलग होते हैं और female अलग होते हैं male जो होते हैं वो sperm बनाते हैं और female जो होते हैं वो egg या ova प्रोडेूस करते हैं तो ये organism को हम unisexual बोलते हैं मतल़ा जिसमें एक animal एक तरह को होगा या तो male या तो female जैसे कि और जो कुछ organism होते हैं जैसे कि leech है, earthworm है इसमें male और female दोनों के sex organ होते हैं, तो इस तरह के organism को हम bisexual या hermafrodite organism बोलते हैं, इसके बाद हम पढ़ते हैं fertilization के बारे में, fertilization क्या होता है बच्चों, जब male gamets, female gamets के साथ मिल करके एक बन जाते हैं, उसको हम, एक organism बन जाते हैं, उसको हम fertilization बोलते हैं, fertilization दो तरह का होता है, external fertilization और internal fertilization, सबसे पहले external fertilization क्या होता है, जिसमें की male और female जो होते हैं, उनके gamets को open वे, खुले में elaborate करते हैं, जैसे की जमीन पे या पानी में, तो जब इस तरह से fertilization होता है, तो उनकी body से बाहर जब fertilization होता है, तो इसको हम external fertilization होते हैं, जैसे की frog में, फिश में जो उनके gamets होते हैं वो पानी में liberate करते हैं तो external fertilization होता है इसके बाद internal fertilization जो होता है वो जब एक male जो होता है वो female की body में अपने gamets को release करता है तब female की body के अंदर fertilization होता है और इस तरह के fertilization को internal fertilization बोलते हैं जैसे कि humans में होता है बिल्ली में होता है, बर्ड्स में होता है, इसके बाद ओवीपेरस और वीवीपेरस अनिमल क्या होते हैं, तो बच्चो सेक्स्वल रिप्रोडक्शन जो होता है, वो दो तरीकों से होता है, जैसे कि कुछ अनिमल जो होते हैं, वो अंडे देते हैं, और जबकि दूसरे कुछ को पैदा करते हैं उनको हां वीवी पैरस एनिमल बोलते हैं सेक्सल रिप्रोडक्शन हुमन्स में किस तरह से होता है किस तरह से बच्चे बनते हैं तो हुमन्स में क्या होता है बच्चो मेल और फीमेल दो अलग अलग इंडिविज्वल होते हैं जो कि मेल जो होते हैं वह स्प और भी मेल में वह अलग अलग होती है दोरह में क्पड़ने में पकसे हैं यह में पर्छों सेपटों किया इस परिप्रोर्डेक्टीव ऺर्गर्णी सिस्टम हो यह निवनय ये में पियाच थोде दम्य में ayam like, membrane, cytoplasm, or nucleus से बना होता है और इसकी शेप जो होती है वो tadpole की तरह की होती है इसमें सीर होता है इसका बीच का हिस्सा ओता एक लंबी सी tail होती है तो जो tail होती है वो sperm के movement करती है fallopene tube में fertilization जब होता है तो fallopene tube में sperm का movement करती है सब्रहते जो हुते हैं वह पैंश से पैनिस से स्पम् डन आपक्ट के थुर बाहर आ जाते हैं अब टेस्टिस्ट से में वह मील भार्मॉन भी प्रोडियोष करते हैं जिने की टेस्टे इस्ट र करेक्टर्स नि युकर में उनकी आवाज और योट्रेस होता है वो बनता है इसके बाद sperm की तरह ही एक egg एक single cell organism है humans में एक single matured egg जो होता है वो लगबग एक मन्त में एक egg बनता है जो की oviduct में बनता है और uterus जो एक वो हिस्सा है जिसके अंदर baby होता है इसके बाद egg जो होते हैं वो ovary में produce होते हैं और दो एक फैली हुई funnel की तरह की opening रस्ता होता है जिसे की oviduct का हर एक तरफ एक होता है oviduct जो होता है वो चोड़े मुझ से की दिवारों से muscular muscles का बना हुआ एक chamber जैसा होता है जिसे की uterus या warm बोलते हैं तो uterus जो होता है वो बाहर से muscular passage जिसे की vagina बोलते हैं उसके थुरू communicate करता है सर्विक्स muscles का ring होता है जो की निचले किनारे पर होता है uterus के और vagina उससे जुड़ा हुआ होता है इसके बाद यह female part हो गए reproductive part इसके बाद fertilization तो बच्चों यह oviduct में होता है जो की जहांपर की ovum एक sperm से मिलता है और वो आपस में fuse होकर के और फर्टिलाइजेशन होता है तो फर्टिलाइजेशन के दोरान क्या होता है इस पर्म का जो नूपली होता है और एक जो होता है वह अपस में दूसरे के साथ मिल करके एक single nucleus बना लेते हैं तो इसकी वज़े से एक एग या जाइकॉट फर्टिलाइज हो जाता है अब जो एक एग होता है, वो स्पर्म से फ़र्टिलाइज नहीं होता है, तो ये यूट्रस से कुछ यूट्रिन मसल के साथ ब्लेड में मिलके बाहर आता है, जिसे की मैंसुरेशन बोलते हैं, तो बहुत सा number of eggs जो होते हैं, वो एक ही समय में produce हो जाते हैं, अलग-अलग mammals में, जैसे humans हैं, elephant हैं, guy हैं, तो ये generally एक समय में एक ही egg produce करते हैं, बिली, dog, rabbit, ये सब एक से ज़्यादा हैं एक समय में बनाते हैं, तो ज़्यादा babies इसलिए उनको एक समय में ज़्यादा babies होते है जाइगोड जो होता है, वो sperm cell का, फादर के sperm cell और मदर के egg cell के मिलने से होता है, ये chromosomes और इसमें chromosomes genes होते हैं, दोनों के पापा और फादर और मदर दोनों के chromosomes होते हैं, तो इसलिए जो नया, जो individual बनता है, उसमें उसके मा और फादर दोनों के गुण आते हैं, तो क्या आपक में भी आपके ममी और पापा के कुछ गुण होते हैं तो वो इसी वज़े से होते हैं इसके बाद बच्चो डवलेप्मेंट ऑफ एंब्रियो अब हम देखते हैं कि एंब्रियो किस तरह से बनता है इस डवलेप्मेंट में जो फर्टिलाइजड होता है वो ओवी डट से जाता है जिसे कि प्लेसेंटा बोलते हैं वो इंब्रियो को उसकी यूट्रेस की दिवार से अटेस्ट कर देता है आठ हफते में उसके सारे मेजर ऑर्गनिजम बन जाते हैं जैसे कि हाथ, पैर, हैड, आइज, कान यह सब बन जाते हैं और एंब्रियो के इस स्टेज में उस और mother को baby का kick feel होने लगता है foetus का 16 हफतों बाद, 36 हफतों के बाद foetus जो होता है एक बच्चा पैदा हो जाता है, तो इस तरह से एक baby का reproduction होता है, बच्चा बनता है, अब है metamorphosis, metamorphosis के होता है बहुत सारे जो नए नए mammals बनते हैं, या नाइल birds हैच होते हैं अग में से, उनमें उनकी जो shape होती है और structure होते हैं उनके parents से मिलता जूता होता है, जैसे कि animal के उसमें होता है, कि एक मेड़क है, मच्चर है और butterfly है, उनका अलग-अलग development की stages होती है, एग से निकलने के बाद, और वो अलग-अलग individual का निर्मान करते हैं, तो सबसे पहले हम frog के life cycle के बारे में पढ़ते हैं, उसमें तीन stages होती है, एग के बाद tadpole या larva जिसको बोलते हैं, और उसके बाद वो adult frog में change हो जाता है, तो tadpole जो होता है, adult frog से बिलकुल अलग दिखता है, और यह जो अचानक से tadpole से adult frog बनने में जो एकदम से changes होते हैं, उसको हम metamorphosis बोलते हैं, अब हम एक मच मंचर मे जब हैच होते हैं, तो उसमें से खीडा जैसा निकलता है, लार्वा, हर एक एंग में से, और दो हफतों में यह होता है, एक pupa से कवर हो जाता है, और जिसकी शेप एक कॉमा की तरह की हो द ness». बोलते हम जाता है, और कुछ हफतों में यह तोड़कर के Jest के बाद बतर एक के बाद लारवा याने की कैटरपिलर के स्टेज होती है प्यूपा, और फिर अडल्ट बटरफ्लाई बन जाती है, तो इस तरह से इस केस में लारवा और प्यूपा, दोनों एक डूसरे, अडल्ट बटरफ्लाई से बिलकुल अलग दिखते हैं, जो अडल्ट के बारे में बढ़ा, रिप्रोडेक्शन क्या है, एक बार फिर से रिवाइज करते हैं, रिप्रोडेक्शन वो प्रोसेस है, जिसमें की एक ही तरह के इंडिवीज्वल का प्रोडिूस होने का प्रोसेस होता है, एक सिंगल पैरेंट जिस रिप्रोडेक्शन में इन्वॉल्व उसकी exact copy होती है उसके parent की और sexual reproduction में दो parent एक male और एक female चाहिए होता है male parent जो होता है उसके sperm और female के और यानि की egg को मिला करके sexual reproduction होता है sperm और egg जो होता है वो मिलकर के gigot बनाते हैं जिसको की fertilization बोलते हैं और embryo जो है वो gigot से बनता है उसके repeated division के बाद और जो की बड़ा uterus में एक female के uterus में बड़ा होता है और उसको internal fertilization के तुरू और embryo जो है वो एक fortis में convert हो जाता है baby paris animals होते हैं वो अपने बच्चों को जन देते हैं और oviparis egg ले करते हैं कुछ जानवरों में embryo का development एक stage के बाद होता है या जब उनके egg hatch हो जाते हैं इस लार्वा के transformation जो है वो adult में हो जाती है और इस तरह के जो अचानक से बदलाव होते हैं उसको metamorphosis बोलते हैं इस तरह से बच्चों यह था reproduction growth और animals के बारे में I hope आपको समझ भाए होगा thank you